इंदौर में एक झोला छाप डॉक्टर की लापरवाही से होम डेकोरेशन का काम करने वाले एक व्यक्ति को अपने पैर का पंजा कटवाना पड़ा। डॉक्टर पाँच महीने तक घर में जाकर पीड़ित का इलाज करता रहा। जब शख्स के घाव में कीड़े पड़ गए तो परिवार उन्हें अस्पताल लेकर गए, जहां ऑपरेशन के बाद उनका पंजा काट दिया गया। आरोपी झोलाछाप डॉक्टर है। मामले में डॉक्टर के खिलाफ पुलिस ने लापरवाही का केस दर्ज किया है। दरअसल पूरा मामला इंदौर की द्वारकापुरी थाना क्षेत्र का है। यहाँ रहने वाले कुमार सिंह यादव की शिकायत पर डॉक्टर कमल मौर्य निवासी सुदामा नगर के खिलाफ पुलिस ने दो धाराओं में केस दर्ज किया है। पीड़ित कुमार ने बताया कि जून 2021 में शुगर बढ़ने के चलते उनके सीधे पैर का अंगूठा और उंगली काली पड़ गई थी, जिसके बाद उन्होंने डॉक्टर कमल से संपर्क किया। वो चोइथराम मंडी के पास आर एफ थ्री बिल्डिंग में क्लिनिक चलाते हैं। डॉक्टर ने गैंग्रीन होने की बात करते हुए फायरमैक्स तीन क्रीम लगाने को कहा। इसके एवज में उन्होंने पाँच हजार रुपये लेने के बाद पंद्रह दिन तक इस क्रीम को पैरों में लगाने की बात कही। डॉक्टर कमल हर दिन घर आकर खुद अपने हाथ से क्रीम लगाते थे, लेकिन पंद्रह दिन में कुमार सिंह के पैर की उंगलियां ठीक नहीं हुई। इसके बाद उन्होंने अगले पंद्रह दिन तक और क्रीम लगाने को कहा, जिसके बाद कुमार सिंह के पैर में कीड़े पड़ गए। परिजन उसे MY अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टर ने ऑपरेशन कर उसका पैर काट दिया। फिलहाल पुलिस ने डॉक्टर के खिलाफ मामला दर्ज कर उसकी तलाश शुरू कर दी है।
कटवाना पड़ा लापरवाही पूर्वक इलाज होने का।
हाँ हाँ ये सही है। एक कुमार सिंह यादव हैं जिनको कि शुगर की बीमारी थी और उनके पैर में उंगलियों में गैंग्रीन हो गया था। तो डॉक्टर ने उनको बोला था कि ये उंगलियां कटवानी पड़ेंगी, किंतु उनके किसी परिचित कमल मौर्य नामक व्यक्ति ने उनको बोला कि ये हम एक क्रीम बेचते हैं जो कि शुगर के घाव को ठीक कर देती है और ये आपका पैर जो है ठीक हो जाएगा और उंगली नहीं कटवानी पड़ेगी। उन्हीं की बात मान करके उन लोगों ने उस क्रीम को उपयोग किया, जिससे कि इन्फेक्शन और ज़्यादा फैल गया और उनको जहाँ उंगली काटने भर से काम चल सकता था पहले, तो इनकी लापरवाही के कारण उनको अपना पंजा कटवाना पड़ा और इसी के आधार पर उन्होंने हमारे थाने पर रिपोर्ट की थी, जिस पर कल हमने मुकदमा कायम किया है।
सर किसके खिलाफ किया है?
ये कमल मौर्य नाम के व्यक्ति के खिलाफ किया है।
सर आरोपी की गिरफ्तारी क्या है?
अभी उस प्रकरण विवेचना में है और विवेचना उपरांत जो है उसकी गिरफ्तारी की जाएगी।
सर किसी तरह की क्रीम बेचता था ये और इस तरह की।
हाँ, एक ये क्रीम बेचता था जिसमें कि वो शुगर से होने वाले घाव को ठीक करने का कहता था, उसी के कारण ऐसा हुआ है।